तो नमस्कार दोस्तों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना अतीत में दबे पाँव के भाग दो। तो कल हमारी वीडियो रुक गई थी तो अब हम उसको ज्वाइन करने के लिए अब भाग दो बना रहे हैं। तो अतीत की जो भाग दो में बात करेंगे, हम उसमें करेंगे अजायब घर, अर्थात म्यूज़ियम। तो म्यूज़ियम की बात करते हैं लेखक यहाँ तो बताते हैं कि म्यूज़ियम में छोटा सा लेके बड़े बड़े सामान भी हैं, सब सामान वहाँ रखे हुए हैं, चाहे छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी। तो और यही बताया गया है कि उसमें हमें म्यूज़ियम से ज़्यादा कुछ प्राप्त नहीं हुआ और इधर ज़्यादा सामान रखा भी नहीं है। तो लेखक यही बताते हैं म्यूज़ियम के बारे में। तो म्यूज़ियम का हिंदी नाम है अजायब घर, ठीक है, अजायब घर। तो म्यूज़ियम कहते हैं हिंदी में। तो अधिकतर जो चीज़ें हैं वो कराची, लाहौर, दिल्ली से हैं। तो यही बात बताया कि और लंदन से भी कोई चीज़ें आई है, कई चीज़ें। तो लेखक ने बताया है और मोहनजोदाड़ो में पचास हज़ार से ज़्यादा चीज़ें हैं रखी हुई हैं और पाई गई हैं। तो यहाँ जो कुछ चीज़ें मिली हैं उनमें लिस्ट दे रखी है, जैसे कि गेहूँ काली हो गई है और तांबे जो मिले हैं वो भी थोड़े काले हो गए थे, कांसे के बर्तन वो भी काले हो गए थे, मुहरे मुहरे मतलब सील वो भी काली पड़ गई थी और वाद्य यंत्र मतलब जानते होंगे गाना बजाने वाला जो यंत्र होता है और और कई सारी चीज़ें जैसे कि चाक पर बने हुए विशाल विशाल मदभांड अर्थात कि विशाल विशाल चित्र और चाक से बने हुए विशाल अर्थात मदभांड मतलब जिस पे पोट्री पे जो वर्क होता है मतलब उसका चित्र का, उसको वो भी मिला है। और चौपड़, अर्थात आपने सुना होगा चौपड़ का खेल, तो चौपड़ की गोटियाँ मिली हैं। चौपड़ अर्थात शतरंज शतरंज जो कि महाभारत में खेला गया था, उसके गोटियाँ भी मिली गई हैं। और हम बात करेंगे आगे और क्या मिले, दिए मिले हैं, माप तौल के पत्थर अर्थात चैट जिसको हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं वो मिले गए हैं, और तांबे का आईना मिला गया है, और मिट्टी की बैलगाड़ी अर्थात टेराकोटा बुल भी मिला गया है, और दो पार्टन वाली चक्की मतलब चक्की जो पीसते हैं जिसमें आटा गेहूँ वेहूँ, मतलब एक ऊपर पत्थर तो उसके नीचे पत्थर, दो पत्थर वाली जो चक्की से गोल गोल घूमती थी वो चक्की मिली गई है, और कंघी मिली गई है, और पत्थर के औजार और लोहे के, लोहे तो होता नहीं था मतलब जो तांबे वाम्बे के जो थोड़े बहुत होते होंगे वहाँ उसके औजार मिले गए हैं, और सोने के भी औजार मिले, सोने के मतलब औजार मतलब आप सुई हुई ऐसी चीज़ें, और सोने के हमें कई सारे वो पहनने वाले भी मिले गए हैं जो कि हम देख ही होंगे। तो गहने भी उधर मिले गए हैं। तो आगे हम बात करते हैं कि म्यूज़ियम में औजार थे परंतु वो छोटे आकार के थे और उधर कोई भी हथियार नहीं पाया गया। तो हथियार नहीं पाया गया तो हम इससे अनुमान लगा सकते हैं कि वहाँ पे जो कोई भी रूल कर रहा होगा या शासक होगा तो वहाँ पहले बात तो अनुशासन ताकत पर नहीं निर्भर था, वहाँ लोग अपनी आपसी मेल बांट के करते थे। ताकत जैसे पंचायत बैठती वैसे ही, तो पंचायत में भी कोई औजार औजार की आवश्यकता नहीं थी, वैसे ही वहाँ भी था। तो वहाँ सेना तो हो नहीं सकती, अगर सेना होती तो वहाँ बड़े बड़े तीर हथियार तीर कमान उमान तो ज़रूर मिलते, परंतु वहाँ ऐसा कुछ नहीं मिला। तो इसलिए हम बता अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मोहनजोदड़ो में वहाँ ना कोई शासक का रूल था और ना ही कोई सेनापति का रूल था जो उसको संभालता है।
तो यहाँ पे दो दिखा, कोई दूसरी बात है, यहाँ पे कोई दिखावा नहीं करते थे मतलब अर्थात जो सारे सामान मिले हैं, वो छोटी चीज़ें मिली हैं और बड़ी चीज़ें नहीं मिली। और दूसरी सभ्यताओं में लोकतंत्र होता था या फिर धर्मतंत्र होता था तो लोकतंत्र और धर्मतंत्र वाले प्रदर्शन करते थे। जैसे कि वो बड़े बड़े लोग, जैसे कि राजतंत्र में पैलेस वैलेस बनते थे, जैसे कि पार्लियामेंट वार्लियामेंट हो गए, ऐसे ऐसे बनते थे और किले विले बनते थे राजा के अपने। और धर्मतंत्र में बड़ी बड़ी मंदिरें जैसे कि आपने सुना ही होगा साउथ इंडिया में गंगईकोंडा चोलापुरम, ऐसे ऐसे बड़ी बड़ी मंदिरें बना रखी हैं ऐसे स्थानों पे। तो वो भी नहीं मिला हड़प्पा में, वहाँ पे कोई भी महल नहीं मिला, कोई भी मंदिर नहीं मिला। और मूर्तियाँ जो हैं वो छोटे आकार की मिली हैं, मिली भी तो है, वहाँ पे कोई पिरामिड नहीं मिला और कोई समाधियाँ नहीं मिली, जैसे कि इजिप्ट में समाधियाँ होती हैं पिरामिड के अंदर। तो वहाँ पे ऐसी कोई चीज़ें नहीं मिली। हमारे हिंदू राजत्व को तो जला वला के फेंक दिया जाता था मतलब गंगा में बहा दिया जाता था। परंतु वहाँ पे मोहनजोदाड़ो में ऐसी कोई चीज़ नहीं मिली है जो बताती हो। और आगे बात करते हैं कि वहाँ मुकुट व नावें छोटी थी, अर्थात जो राजा का मुकुट था वो भी छोटा था। जो सर मुकुट एक ऐसा चीज़ होता है जो राजा अपने सर पे ढाल करता है, वो जो सोने का होता है और उस पर कई सारे हीरे मोती जड़े होते हैं। वो मुकुट भी नहीं था, अगर था भी तो बहुत छोटा मिला है, मतलब एक ऐसा बैंड जैसा मिला है, बस एक लाइन का। अगर आपने बुक में चित्र देखा होगा हिस्ट्री की, तो राजा के सर पे एक बस ऐसे बैंड सा है, बस ज़्यादा बड़ा मुकुट नहीं पाया गया है। जैसे कि हम देखते हैं कि इतने बड़े बड़े मुकुट होते हैं, परंतु वहाँ ऐसा मुकुट नहीं था। वो था भी तो बहुत छोटा था, बिल्कुल छोटे पैमाने पे। और नाव जो थे वो छोटे छोटे थे, बड़े नाव वहाँ पे खुदाई के समय नहीं मिले। तो इससे ये पता लगा सकते हैं कि ये सभ्यता दिखाने पे नहीं निर्भर थी, परंतु इस सभ्यता में साधन और और कई सारे चीज़ों का अच्छा सा मिला है कि यहाँ पे ये साधन भी थे, कई सारी चीज़ें भी उपलब्ध थी। परंतु यहाँ पे दिखावे का कोई चीज़ नहीं था कि हाँ हमें तो दिखाएँगे वर्ल्ड में कि यहाँ सबसे बड़ा टेंपल है, यहाँ सबसे बड़ी नाव है। ऐसा उनके पास उनको ज़रा सा भी ऐसा नहीं था कि वो दिखावे पे निर्भर हैं। तो हम आखिरी में ही पता जा सकता है कि वहाँ पे लिपि मिली है, पर हम उस लिपि को अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। तो इसी कारण हम कुछ बात, बहुत सारी बातें वहाँ जान नहीं पाए और वो रहस्य की रहस्य रह गई हैं और वो अभी तक हमारे सामने नहीं आई। अगर भविष्य में वो देखी भी जाएगी तो हम समझ पाएँगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में कैसा था। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कला में बहुत विश्वास रखते थे और कला में बहुत माहिर भी थे, क्योंकि वो कला उनके बीच में लोकप्रियता थी। उनको वास्तुकला आती थी, धातु और पत्थर की मूर्तियाँ बना लेते थे वो, पशु पंछियों की छवियाँ छाप देते थे किसी घड़े वड़े पे आदि वादि पे, और मुहरों पे चित्र भी बना देते थे। जैसा आपने देखा होगा सील पे पंछी, चिड़िया, जानवर, गेंडा, हाथी वाथी, वनस्पति वनस्पति के सबके चित्र बना देते थे। मुहरों पे भी कई सारी आकृतियाँ उतार देते थे वो। और खिलौने, जैसा कि आपने सुना होगा, टेराकोटा बुल एक बैल होता है जो कि हमारे खेत जोतता है, वैसे उनकी एक मॉडल मिले हैं कई सारे। तो वही बात बताई है कि ये भी प्रसिद्ध थे खिलौने उलौने उस समय भी।
तो अब यही कहा जा सकता है कि जो सिंधु घाटी राजा पोषित ना होके या फिर धर्म पोषित ना होके वो समाज पोषित रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी महल नहीं मिला, कोई भी बड़े बड़े मंदिर नहीं मिले, कोई भी समाधि नहीं मिले। यही बात लेखक बताते हैं इस पाठ में कि सिंधु घाटी सभ्यता वो राजा पोषित और धर्म पोषित बिल्कुल ही नहीं थी। तो अब बात की जाता है कि म्यूज़ियम में क्या थे। म्यूज़ियम में ता, तांबे के और कांसे के सुइयाँ थी जिससे कि लोग कपड़े बुन सकते थे, कढ़ाई कर सकते थे। और ये भी बताया गया है कि काशीनाथ दीक्षित ने बताया है उनको कि सोने की तीन सुइयाँ मिली हैं जो कि काशीदाकारी अर्थात कपड़े पे डिज़ाइन बनाने के काम आता है। तो नरेश के बदन में भी वो जो उनकी मूर्ति मिली है, नरेश की बदन, नरेश का पूरी मूर्ति मिली है, तो उनके बदन में भी बेल बूटी और फूल पत्तियों का डिज़ाइन बना रखा था और उन्हें एक साल उड़ा रखी थी। तो उसको हम कहते हैं एक डिज़ाइनिंग साल। पश्मीने की चादरें भी उसने ओढ़ रखी थी। तो पश्मीने की चादर अर्थात एक कपड़ा है जो कि बनता है, तो उसको उन्होंने उड़ा रखा था। उसको एक शब्द यूज़ हुआ है बुक में, दुशाला। दुशाला अर्थात पश्मीने की चादरों का जोड़ा राजा ने पहन रखा होता है, उसको उन पे वो मूर्ति पे करा जाता है, उसको मूर्ति पे दिखाया गया है। तो यही बात बताते हैं लेखक कि ऐसा हुआ था, इसीलिए उधर कोई भी राजा पोषित ना होके वो समाज पोषित था, जहाँ पे सारे समाज का एक साथ चलता था। अर्थात मैंने जैसे बताया कि पंचायत पंचायत होता है, वैसे पंचायत की तरह वो भी चलता था। तो वहाँ पे नरेश के बारे में भी ऐसी चीज़ें मिली हैं। तो तो वो बताया गया है कि छापे छापा जाता था कपड़ों पे। तो इधर एक बहुत छापा में एक बहुत मशहूर है कपड़ा, उसका नाम है अजरक। अजरक एक ऐसी डिज़ाइन बनाती है कपड़े पे, जैसे कि एक औरत को बना दिया मटकी लेके जाते हुए, या फिर कोई ऐसे पत्ती बना दी, या कोई फूल बना दिया, या फिर कोई भी उसमें ज्योमेट्रिकल वो डाल दिए, शेप्स डाल दिए। तो ऐसा भी डिज़ाइनिंग पुराने समय में होता था, उसको हम कहते हैं अजरक। तो अजरक बहुत फेमस है मोहनजोदाड़ो का, जो कि हमें हर चीज़ बताता है कि वहाँ ऐसा था ऐसा था। तो सिंधु घाटी की सभ्यता की बहुत बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है अजरक। अजरक का कपड़ा आज भी हम देखेंगे तो अजरक का कपड़ा बहुत इंपॉर्टेंट था। वहाँ हाथी के दांत भी मिले थे और तांबे के भी मिले थे, सुए मिले थे। सुए मतलब बड़ी बड़ी सुइयाँ, तो सुई तो मिली मिली थी और सुए भी मिले थे, अर्थात जो कि जिसको हम दरी वरी सिलते थे या कथरी वथरी जो मोटी सामान होता था गद्दा वद्दा बनाने के लिए, वो सिला जाता था। परंतु मोहनजोदाड़ो में दरी का ही प्रयोग किया गया कि वहाँ पे ये सुई जो हाथी के दांत से तांबे और कांसे के जो होते थे सुए, वो दरियाँ बुनने के लिए ही किया जाता था। तो मोहनजोदाड़ो में खुदाई के समय पानी के सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु रखी है, सिंधु नदी उसके पास थी, तो वही नदी के जो पानी था उससे रिसाव हो रहा था, मतलब उससे लीकेज, मतलब जैसे कि कुएँ में अगर खोद दो गड्ढा तो पानी भर आता है, वैसे उसमें भी पानी भरा जा रहा था, जिसके कारण वहाँ के खंडर अब अपना वो छोड़े जा रहे थे, मतलब जो उन्होंने सीमेंटिंग विमेंटिंग पकड़ी होगी वो छोड़े जा रहे थे, जिससे कि खंडर गिरता जा रहा था। तो यही बात बताई गई है कि अब ये हमारे जो एएसआई अर्थात आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ़ इंडिया के लिए बहुत बड़ी चैलेंज बन गया है कि उनको जो खोदी हुई साइट है उनको बचा सके। तो जैसे कि आप सोचते होंगे कि ये साइट कैसे प्रिजर्व की जाती है तो एक चीज़ देखी जा सकती है कि जो साइट खुदाई हुई है, पहले उन पर उन्होंने खोदा, फिर उस पर उन्होंने प्लास्टिकिंग कर दी मतलब प्लास्टिक से पन्नी बाँध दी ताकि वो उनको बचा सके। और बाद में फिर उस पर क्या किया, वही बालू उसको अंदर वापस डाल दी ताकि वो साइट को जीवित रख सके और वो अपनी हड़प्पा साइट को बचा सके। तो हिंदुस्तान की जो राज, राजस्थान इलाके में है वो ऐसे ही है, उनके ऊपर दोबारा मिट्टी डाल दी गई है। परंतु जो पाकिस्तान में आई उसका हमें नहीं पता, उसका आप देख सकते हैं नेट पे अगर आपको देखना हो तो। परंतु इस बात का मुझे नहीं पता, ना ही बुक में ज़िक्र किया गया है। हिंदुस्तान वाली साइट पे घूम के आए हैं, राजस्थान में अगर नहीं गए हैं तो आप भी ज़रूर घूम के आइएगा। साइट बड़ी अच्छी है, वहाँ पे भी कुछ म्यूज़ियम में अर्थात अजायब घर में बहुत सारा सामान रखा हुआ है, तो आप भी वहाँ देख के आइएगा। मैं अपनी वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कोई डाउट या क्वेरी हो तो मेरे यूट्यूब मेरे इंस्टाग्राम मैसेज पे मुझे मैसेज करें। और मैं उसकी आईडी है S H U B H M Y A D A V seven two six two, Shubham Yadav seven two six two पे मैसेज कर दें, कोई भी डाउट हो तो मैं तुरंत आपका रिप्लाई करूँगा। आपके लिए चौबीस घंटे उपस्थित हूँ। बाय बाय दोस्तों, कोरोना से बचे रहिए और खूब खाते पीते रहिए दोस्तों। चलो बाय बाय।